देवर्षि नारद का वामन जी को मत्स्य आदि अवतारों का वृतांत सुनाना, नरसिंह अवतार एवं प्रहलाद की कथा। महादेव जी कहते हैं, एक समय देवर्षि नारद वामन जी के समीप गए और उनके वृतांत पूछने पर इस प्रकार बोले, प्रभो, मैं स्वर्गलोक से यहाँ आया हूँ। प्रतिदिन सूर्य के गमन आगमन ब्रह्मा का दिन पूरा होता है। दिन के अंत में रात होती है और ब्रह्मा जी की रात्रि में सब देवताओं का नाश हो जाता है। फिर मृत्यु लोक की तो बात ही क्या कहूँ, जहाँ प्रतिदिन लोगों की मृत्यु होती है। आकाश धुएँ से आच्छादित हो गया है। सब देवता राजा बलि के घर गए हैं। सप्तर्षि गण तथा ब्राह्मण और ब्रह्मचारी भी वहीं पहुँचे हैं। हाहा, हुहु, तुम्बुरु, पर्वत, अप्सराएँ तथा गंधर्वगण, ये सब लोग राजा बलि के भवन में गए हैं। बलि उत्पात की शांति के लिए यज्ञ करते हैं। मैं भी उन्हीं के यहाँ यज्ञ देखने के लिए जाना चाहता हूँ। सुना है, राजा बलि एक कम एक सहस्त्र यज्ञ कर चुके हैं। उस एक के भी पूरा हो जाने पर संपूर्ण लोकों पर दैत्यों का अधिकार हो जाएगा। वहाँ यह प्रतिज्ञा करके यज्ञ आरंभ किया गया है कि ब्राह्मणों को जिसकी जो इच्छा होगी वही वस्तु दी जाएगी। बलि का कहना है कि किसी के मना करने पर भी ब्राह्मण को मुंह मांगी वस्तु अवश्य दी जाएगी। मेरी बात सत्य होगी। मैं अपने सेवकों, प्यारे पुत्रों, संपूर्ण राज्य तथा अपने आप को भी मांगने पर दे दूँगा। मेरा यज्ञ व्यर्थ न होने पाए। उनकी इस अहंकारपूर्ण बात से मेरे सिर में दर्द होने लगा है। भला इस प्रकार प्रतिज्ञा करके यह यज्ञ कैसे पूर्ण होगा? आप ही उस यज्ञ के विध्वंस में कारण होंगे। यह जानकर मैं आपके पास आया हूँ। आप इस समय ऐसी चेष्टा करें जिससे वह यज्ञ पूरा न हो। वामन जी ने कहा, महर्षि, मुझे यह बताओ कि मैं कौन हूँ? मेरी क्या शक्ति है? मैं किस कारण से यज्ञ की पूर्ति में विघ्न उपस्थित करूँगा? जब इस यज्ञ में सब देवता पधारे हैं, सभी ऋषि और ब्राह्मण लोग भी सम्मिलित हुए हैं, तब यह व्यर्थ कैसे होगा? नारद जी बोले, प्रभो, एक समय ब्रह्मा जी ने भगवान विष्णु से कहा, हरे, वेदों के बिना मैं सृष्टि कैसे करूँगा? वेद नष्ट हो गए हैं, उनको मैं नहीं जानता। क्या वे किसी स्थान पर स्थित हैं या नीचे चले गए हैं? मुझमें जल के भीतर जाने की शक्ति नहीं है। आपको दस अवतार धारण करके सृष्टि की रक्षा करनी चाहिए। अतः आप जलचर मत्स्य हों और शीघ्र ही वेदों को ढूंढ लाकर मुझे देने की कृपा करें।
उनके यों कहने पर श्रीहरि ने जल में मत्स्य रूप धारण किया और वेदों को लाकर ब्रह्मा जी को लौटा दिया। तत्पश्चात किसी समय ब्रह्मा जी ने पुनः प्रार्थना की, प्रभु, आप कच्छप रूप ग्रहण करके मंदरांचल को पीठ पर धारण करें। समुद्र मंथन से प्रकट होकर लक्ष्मी जी आपका वर्ण करेंगी। ब्रह्मा जी के यों कहने पर आप श्री हरि ने कच्छप रूप धारण किया। समुद्र मंथन के समय आपका वह अद्भुत चरित्र मैंने अपनी आँखों से देखा। तदंतर एक अर्णव के जल में डूबकर जब पृथ्वी रसातल को चली गई और कहीं दिखाई न दी, तब ब्रह्मा जी से प्रेरित होकर आपने महावराह का रूप धारण किया और नीचे जाकर अपनी दाढ़ों के अग्रभाग पर पृथ्वी को उठाया। फिर जल से ऊपर ले आकर पृथ्वी को यथास्थान रख दिया। वह आपका परम मनोहर तृतीय अवतार था, जिसके द्वारा आपने पर्वतों सहित पृथ्वी को स्थापित किया। अब आपके अत्यंत भयंकर नरसिंह अवतार की, जो चौथा है, कथा कहता हूँ। अदिति के पुत्र आदित्य अर्थात देवता कहलाते हैं और दिति के पुत्र दैत्य। पूर्व काल में दिति के दो महाबली पुत्र हुए थे। एक का नाम हिरण्यकश्यपु था और दूसरे का हिरण्याक्ष। स्वर्गलोक में देवता रहते थे और पाताल में दैत्यों तथा दानवों का राज्य था। हिरण्यकश्यपु रसातल में राज्य करता था। देवताओं और दानवों ने मिलकर मनु के पुत्रों को पृथ्वी के राज्य पर स्थापित किया था। हिरण्यकश्यपु ने यह व्यवस्था तोड़ दी और उसने युद्ध में इंद्र को परास्त करके सात द्वीपों वाली पृथ्वी तथा अमरावती पुरी को भी अपने अधिकार में कर लिया। सब भोगों पर अधिकार करके वह असुर अपने पुत्र और पौत्रों के साथ राज्य भोगने लगा। उसने तपस्या के द्वारा ब्रह्मा जी को संतुष्ट किया और ब्रह्मा जी ने उसे मुँह मांगा वर देने को स्वीकार किया। उस दैत्य ने इस प्रकार वर मांगा, सुरश्रेष्ठ, मुझे अमरत्व प्रदान कीजिए। देवताओं और मनुष्यों से किसी प्रकार भी मेरी मृत्यु न हो। यदि मृत्यु हो भी तो ऐसे पुरुष से हो, जिसका स्वरूप कुछ सिंह का और कुछ मानव का हो, जो समूची पृथ्वी को धारण करने वाला हो। उसके थपेड़ों से विदीर्ण होकर मैं पृथ्वी पर मृत्यु को प्राप्त हूँ। एवमस्तु कहकर ब्रह्मा जी चले गए। दैत्यराज हिरण्यकश्यपु भी अपने स्थान को गया।
कुछ काल व्यतीत हो जाने पर उसके मन में देवताओं के प्रति बड़ा भारी वैर हुआ। वह सोचने लगा, देवता मेरा क्या कर लेंगे? विष्णु से मेरा क्या प्रयोजन है तथा रुद्र भी मेरा क्या बिगाड़ लेंगे? समस्त यज्ञों द्वारा सदा मेरी ही आराधना होनी चाहिए। उस दैत्य का बर्ताव तो ऐसा था, परंतु उसके पुत्र प्रहलाद श्री हरि की स्तुति करते थे। जिनसे उसकी मृत्यु होने वाली थी, उन्हीं भगवान विष्णु का वे चिंतन करने लगे। जब उन्हें दूसरी बातें पढ़ाई जाती थी, तब भी वे हरि हरि का ही कीर्तन करते थे। जो चार भुजाओं से सुशोभित शंख, चक्र, गदा और खड्ग धारण करने वाले, पीतांबरधारी, कौस्तुभ मणि से उद्भासित तथा संपूर्ण जगत के एकमात्र स्वामी हैं, जो स्मरण करने मात्र से ही मोक्ष देते हैं, उन भगवान विष्णु का मैं सदा स्मरण करता हूँ। उनकी इस बात से दैत्य कुपित हो उठा और दूसरे दैत्यों से बोला, मेरे इस दुष्ट पुत्र को तुम लोग हाथी, सर्प, जल और अग्नि द्वारा मार डालो। प्रहलाद बोले, दैत्यराज, हाथी में भी विष्णु हैं, सर्प में भी विष्णु हैं, जल में भी विष्णु हैं और स्थल में भी विष्णु हैं। तुम में और मुझमें भी वे ही विराजमान हैं। विष्णु के बिना यह दैत्यों का समुदाय भी नहीं है। सदा प्रहलाद को मारने की चेष्टा की जाती थी तो भी उनकी मृत्यु नहीं होती थी। यह देख हिरण्यकश्यपु की छाती क्रोधाग्नि से जलती रहती थी। तब उसने पुत्र को स्वयं ही दंड देने के लिए उसके मुँह पर तलवार तान दी और कठोर वचनों से डांटते हुए उसे मार डालने का उद्योग किया। वह बोला, अरे बालक, तुझे धिक्कार है। तू नारायण की स्तुति करता है बार बार मेरे शत्रु के गुण गाता है। अतः इस श्रेष्ठ तलवार से मैं अभी तेरा सिर उड़ाए देता हूँ। मैं ही विष्णु, मैं ही ब्रह्मा, मैं ही रुद्र, इंद्र और वरदाता प्रभु हूँ। तू अपने पिता को छोड़कर दूसरे की स्तुति क्यों करता है? बालक प्रहलाद जब पिता की इच्छा के अनुसार नहीं पढ़ सके और अपने पिता की स्तुति भी नहीं कर सके, तब गुरु ने छड़ी से मारकर प्रहलाद को पुनः पढ़ाना प्रारंभ किया। प्रहलाद बोले, जिन सर्वव्यापी श्री हरि ने चराचर प्राणियों सहित तीनों लोकों को उत्पन्न किया, बढ़ाया और फिर सबका शमन किया, उन्हीं की मैं स्तुति करता हूँ। वे ही श्री हरि मुझ पर प्रसन्न हूँ। ब्रह्मा जी भी विष्णु हैं, शिव भी विष्णु ही हैं, इंद्र, वायु, यम और अग्नि भी विष्णु हैं।
प्रकृति आदि चौबीस तत्व और उनके साक्षी पच्चीसवें पुरुष भी विष्णु ही हैं। वे ही पिताजी के, गुरुजी के तथा मेरे शरीर में भी स्थित हैं। यह जानने पर भी कोई मरण धर्मा प्राणी श्री हरि के सिवा दूसरे नीच मनुष्यों की स्तुति कैसे कर सकता है? गुरुजी ने कहा, शिष्य, यह तो बता, मनुष्यों में नीच कौन है? प्रहलाद जी ने कहा, पुत्र जन्म आदि के समय, मृत्यु के समय तथा शुभ अवसरों में जिसके मुँह से हरि इन दो अक्षरों का उच्चारण नहीं होता, वही मनुष्यों में अधम है। भय, राजकुल से समागम, युद्ध, व्याधि, स्त्री संग, विपत्ति, यात्रा तथा मृत्यु के समय जो इस पृथ्वी पर रहते हुए श्री हरि को भूलकर माता पिता का स्मरण करते हैं, वे मूर्ख मानव मनुष्यों में अधम हैं। मेरे तो न माता हैं, न पिता हैं, न स्वजन हैं, न सेवक हैं। श्री हरि के बिना मेरा कोई नहीं है। आपको जो उचित जान पड़े, वह बर्ताव कीजिए। इस तरह की बातों से दैत्य को बड़ा क्रोध हुआ और वह मारने के लिए समीप आया। इतने में ही प्रहलाद की माता ने आकर पुत्र को आंचल से ढक लिया और उसके भाई, स्वजन तथा बहन ये सभी आकर कहने लगे, भैया, तू हरि हरि मत बोल, मैं तेरी माता हूँ, ये बहन है, ये भाई हैं तथा ये स्वजन लोग हैं। हम सभी तुम्हारे पिता का सम्मान करते हैं, इसलिए हम बहुत दिनों तक यहाँ जीवित रह सकते हैं। अतः तुम्हें भी इनका आदर करना चाहिए। प्रहलाद बोले, प्रकृति मेरी माता है, बुद्धि मेरी बहन है, जिसको मैं कहा जाता है वह अहंकार है। पंच तन मात्राओं के समुदाय मेरे सहोदर भाई हैं, जो मेरे साथ ही जाते हैं। इनको उत्पन्न करने वाला जो पच्चीसवां पुरुष है, वही मेरा पिता है। परमात्मा श्री हरि ही अंतर्यामी इस शरीर में स्थित हैं। यदि उनका सम्मान किया जाए तो वे हृदय में दर्शन देते हैं। उनका चरण ही अणिमा आदि आठों सिद्धियों का स्थान है। आप लोगों के लिए राज्य ही अभीष्ट वस्तु है, परंतु जहाँ भगवान विष्णु का पूजन नहीं होता, वह राज्य मुझे तिनके के समान प्रतीत होता है। ब्रह्मा, रुद्र, अनल आदि के रूप में जिनका प्रत्यक्ष दर्शन होता है, जो बिना किसी आधार के ही सर्वत्र विचरते हैं, वे ही भगवान विष्णु हैं। ये जो आकाश में स्थित और ध्रुव से बंधे हुए संपूर्ण ग्रह दृष्टिगोचर होते हैं, वे सब भगवान विष्णु के ही वचन से पृथ्वी पर नहीं गिरते। फिर प्रलय काल में वे ही सबका विनाश करते हैं। ऐसा विचार करके मुझे आप लोगों से मृत्यु का भय नहीं है।
प्रहलाद की यह बात पूरी होते ही उनके पिता ने उन्हें लात मारकर कहा, कहाँ है तेरा हरि? पहले मैं उसी को मारता हूँ। उसके बाद हरि हरि की रट लगाने वाले तुझ दुष्ट का भी वध कर डालूँगा। प्रहलाद ने कहा, पृथ्वी आदि पाँचों भूत भगवान विष्णु के ही स्वरूप हैं। वे ही स्थल और जल में हैं। अधिक कहने से क्या लाभ? यह संपूर्ण जगत विष्णुमय ही है। तृण, काष्ठ, ग्रह, क्षेत्र, द्रव्य और देह सब में श्री हरि स्थित हैं। वे ज्ञान योग से जाने जाते हैं, इस चर्म चक्षु से नहीं देखे जाते। भगवान विष्णु सब सुनते हैं, सब जानते हैं और सब कुछ करते हैं। प्रहलाद के यों कहने पर हिरण्यकश्यपु सहसा सिंहासन छोड़कर खड़ा हो गया। उसने दृढ़तापूर्वक कमर कस ली और म्यान से चमचमाती हुई तलवार खींचकर प्रहलाद को थप्पड़ मारकर कहा, अब तू अपने विष्णु का स्मरण कर। मैं अभी उज्जवल कुंडलों से सुशोभित तेरा मस्तक पृथ्वी पर गिरा दूँगा, जैसे वृक्ष से पका फल गिराया जाता है। यदि जीवित रहना चाहता है तो इस खंबे से अपने विष्णु को निकालकर दिखा। प्रहलाद जी भय छोड़कर पद्मासन लगा धरती पर बैठ गए और कंधा नीचे करके श्वास को ऊपर रोककर हृदय में भगवान श्री हरि का ध्यान करते हुए मरने के लिए तैयार हो गई। प्रभो, उस समय मैंने एक आश्चर्य की बात देखी। आकाश से फूलों की एक माला नीचे आई और स्वयं ही प्रहलाद जी के गले में पड़ गई। इतने में ही खंबे से एक भयंकर आवाज़ हुई, जिसे सुनकर सब लोग क्षुब्ध हो गए और मन ही मन सोचने लगे, क्या यह पृथ्वी पाताल में धस जाएगी अथवा क्या स्वर्गलोक टूटकर पृथ्वी पर गिर पड़ेगा अथवा प्रहलाद का सिर इस दैत्य के खड्ग से कटकर पृथ्वी पर तो नहीं गिर जाएगा। इसी समय खंबे से बड़ा भयानक सिंहनाद हुआ। उस शब्द से मूर्छित होकर सब दैत्य पृथ्वी पर गिर पड़े। हिरण्यकश्यपु के हाथ से ढाल और तलवार भी गिर गई। वह सोचने लगा, यह क्या है? जब सिर ऊँचा करके वह देखने लगा, तब भगवान विष्णु पर उसकी दृष्टि पड़ी। नीचे से मनुष्य की आकृति और ऊपर से भयंकर सिंह का स्वरूप, दाढ़ों के कारण विकराल मुख, मानो वे आकाश को चाट लेंगे। शरीर तेज से प्रज्वलित हो रहा था। मुख से भयंकर कट-कट की ध्वनि हो रही थी, मानो गरजता हुआ बादल मूर्तिमान हो गया हो।
गर्दन के बाल ऊपर की ओर उठे हुए थे। देवता और दैत्य सबके लिए उनकी ओर देखना कठिन था। उन्हें देखकर वह दैत्य पुनः पृथ्वी पर गिर पड़ा। भगवान नरसिंह ने उसके बाल पकड़कर आकाश में सौ बार उसे घुमाया और पृथ्वी पर पटक दिया। परंतु ब्रह्मा जी के वर के प्रभाव से उस दैत्य की मृत्यु नहीं हुई। तब भगवान ने हिरण्यकश्यपु को घुटने पर सुलाकर उसकी छाती चीर डाली। देवता जय जयकार करने लगे। चराचर प्राणियों सहित तीनों लोकों में शांति छा गई। हिरण्यकश्यपु की मृत्यु के पश्चात विष्णु भक्त प्रहलाद जी दैत्यों के राजा बनाए गए। उन्होंने बहुत वर्षों तक भूमंडल पर राज्य किया। उनके अनेक पुत्र हुए, जिनमें विरोचन ज्येष्ठ थे। विरोचन से बलि का जन्म हुआ। बलि के उत्पन्न होने के पश्चात विरोचन ने एकांत में योग साधन करके श्री हरि के तत्व का ज्ञान प्राप्त किया और राज्य त्याग कर वे पर्वत शिखर पर चले गए। श्री हरि ने उनके शरीर को कल्पांत स्थायी कर दिया। तदंतर हम में से कौन राजा होगा, इस प्रश्न को लेकर दैत्यों और दानवों में बड़ा विवाद हुआ। तब प्रहलाद जी ने आकर एक व्यवस्था की। उन्होंने कहा, जो समस्त शुभ लक्षणों से संपन्न, दीर्घायु, अतिशय बलवान, यज्ञशील, सदा आनंद युक्त, अधिक पुत्रों वाला तथा अत्यंत दुर्जय हो, जो देवताओं के साथ अकारण युद्ध न करे और भगवान विष्णु को सर्वोपरि अजेय शक्ति के रूप में जाने, जिसकी संग्राम में मृत्यु न हो, जो सर्वस्व दक्षिणा में दे देने वाला हो, अपनी बात को कभी व्यर्थ न होने देता हो तथा सब पुत्रों में जो अपनी स्वाभाविक श्री के साथ अधिक शोभा पाता हो, उस व्यक्ति को जब गुरुदेव शुक्राचार्य राज्य पद पर अभिषिक्त कर दें, तब वही सब दैत्यों का राजा होगा। राजा होने योग्य कौन है, इसके निर्णय में गुरुदेव ही प्रमाण हैं। यूँ कहकर प्रहलाद जी चले गए। तदंतर दैत्य दानव एकमत होकर उस व्यवस्था का पालन करने लगे। शुक्राचार्य ने राजा बलि को ही गुणों में अधिक देखकर तथा प्रहलाद के सभी गुण बलि में विद्यमान हैं, यूँ समझकर उन्हीं को दैत्यों का राजा बनाया। वामन जी, मुझे युद्ध देखने के लिए बड़ी उत्कंठा रहती है। ब्राह्मण को युद्ध करते देख मुझे बड़ा हर्ष होता है। आप भी ब्राह्मण के रूप में प्रकट हुए हैं, अतः बताइए कब युद्ध करेंगे?